स्वागत है आप सभी का आज हम आपको कुछ ऐसी अजीब और चौकाने वाली थियोरीज के बारे में बताने जा रहे हैं जो हमारी समझ से परे हैं इन थियोरीज से आपको लगेगा कि आपकी हकीकत ही शायद एक भ्रह्म हो सकती है तो चलिए जानते हैं इन हैरान कर देने वाली थियोरीज के बारे में नमबर दस पर है सिमुलेशन थियोरी सोचिए अगर हमारी पूरी जिंदगी, ब्रह्मांड और यहां तक की हमारी हकीकत एक बहुत ही एडवांस कंप्यूटर सिमुलेशन का हिस्सा हो इस थियोरी के अनुसार कोई भी सभ्यता इतनी एडवांस हो सकती है कि वो इतनी सटीक सिमुलेशन बना सके जिसमें हम महसूस भी ना कर पाएं कि हम असली नहीं है क्या हम वाकई एक सिमुलेशन में जी रहे हैं कुछ बड़े टेक लीडर्स तो इसे साबित करने की कोशिश कर रहे हैं सिमुलेशन थियोरी एक विचार है जो कहता है कि हमारी वास्तविक्ता वास्तव में एक कंप्यूटर सिमुलेशन हो सकती है इस विचार के अनुसार जिस दुनिया को हम असली मानते हैं वह एक उच्य विकसित सभ्यता द्वारा बनाई गई कृत्रिम दुनिया हो सकती है जो इतनी जटिल है कि हम इसे पहचान नहीं सकते इस सिधान्त को समझने के लिए हम एक उदाहरन ले सकते हैं जैसे हम वीडियो गेम खेलते हैं वैसे ही संभव है कि कोई हमें भी एक बड़े पैमाने पर सिमुलेशन के रूप में देख रहा हो इसका मुख्याधार ये है कि अगर किसी सभ्यता ने तकनीकी रूप से इतना विकास कर लिया हो कि वह जटिल सिमुलेशन तयार कर सके तो यह संभव है कि हमारी वास्थविक्ता भी उसी का हिस्सा हो भविश्य में सभ्यताएं इतनी उन्नत हो सकती है कि वे वास्थविक्ता जैसी सिमुलेशन तयार कर सके हम खुद भी एक सिमुलेशन में जी रहे हो सकते हैं और हमारी दुनिया का हर नियम उसी simulation का हिस्सा हो। ये विचार भी है कि एक असली वास्तविक्ता भी हो सकती है, लेकिन हमें नहीं पता कि हम उसमें हैं या किसी simulation में। ये विचार गहराई से दार्षनिक हैं और विज्ञान, तकनीक और वास्तविक्ता की प्रकृती पर सवाल उठाते हैं। नमबर नौ पर है मंडेला एफेक्ट। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपको कोई घटना याद हो, लेकिन जब आप उसकी जाँच करें, तो पता चले कि वो कभी हुई ही नहीं। इस थियोरी के मुताबिक या किसी दूसरी हकीकत से टकराने का नतीजा हो सकता है। मंडेला एफेक्ट एक ऐसी घटना है जिसमें कई लोग एक ही घटना या तथ्य को अलग तरीके से याद करते हैं। जबकि वास्तविक्ता में वह घटना वैसी नहीं होती। इस शब्द की उत्पत्ति तब हुई जब कई लोगों ने इस बात को याद किया कि नेलसन मंडेला की मृत्यू 1980 के दशक में जेल में हुई थी, जबकि वास्तव में उनकी मृत्यू 2013 में हुई थी। इस तरह की सामूहिक गलत फहमी को मंडेला प्रभाव कहा गया। या सिध्धान्त यह बताने की कोशिश करता है कि कैसे बड़ी संख्या में लोग एक ही घटना को गलत तरीके से याद कर सकते हैं। जिनमें लोगों की यादें वास्तविक्ता से मेल नहीं खाती और इसे ही मंडला एफेक्ट कहा जाता है। क्या यह बस हमारी याद दाश्त की गलती है या हम सचमुच किसी दूसरी दुनिया से गुजर रहे हैं। नमबर आठ पर है टाइम इस एन इल्यूजन। थियरी समय एक भ्रह्म हैं। कुछ वैज्यानिक मानते हैं कि समय जैसा हम महसूस करते हैं, असल में वैसा है ही नहीं। ब्लॉक यूनिवर्स थियोरी के अनुसार, अतीत, वर्तमान और भविश्य सभी एक साथ मौजूद हैं। और हम बस इन घटनाओं के बीच से गुजर रहे हैं। अगर ये सच है, तो इसका मतलब है कि जो कुछ भी हुआ है या होगा, वो पहले से तय है। और हम सिर्फ उसे अनुभव कर रहे हैं। समय एक भ्रम है, ये सिध्धान्त कहता है कि समय जैसी कोई वास्त्विक चीज नहीं होती। ये सिर्फ हमारी मानसिक और भौतिक समझ की एक अवधारणा है। इस दृष्टिकोन के अनुसार, समय का कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता। बल्कि यह हमारे मस्तिश्क की रचना है, जो घटनाओं को क्रम में समझने और उनमें संबंध स्थापित करने के लिए होती है। समय एक भ्रम है, इस सिध्धान्त की मुख्यतह भौतिक शास्त्र और दर्शन में गहराई से चर्चा की गई है। आइंस्टाइन की थियोरी ऑफ रेलेटिविटी के अनुसार समय और स्थान स्थिर नहीं है, बल्कि यह अब्जरवर के द्रिश्टिकोन पर निर्भर होते हैं। यानि समय अलग-अलग परिस्थितियों में अलग तरह से अनुभव किया जा सकता है। ये विचार हमें बताता है कि समय कोई ठोस वस्तु नहीं, बल्कि यह हमारी समझ का हिस्सा है। इसके अलावा कुछ दार्शनिक मानते हैं कि अतीत, वर्तमान और भविश्य तीनों ही एक साथ मौजूद हो सकते हैं। लेकिन हम उन्हें एक लाइनियर क्रम में अनुभव करते हैं। इस द्रिश्टिकोण के अनुभव और घटनाओं की सीक्वेंस केवल एक मानव निर्मित कल्पना है। थियोरी नंबर साथ, क्वांटम अम्रता। इस थियोरी के अनुशार आप कभी मर नहीं सकते। एक विचार है जो क्वांटम यांत्रिकी से जुड़ा हुआ है। यह सिध्धान्त क्वांटम मल्टिवर्स या कई ब्रमांडों के विचार पर आधारित हैं। जिसे कई दुनिया की व्याख्या कहा जाता है। इस सिध्धान्त के अनुसार हर बार जब कोई क्वांटम घटना होती है, तो ब्रहमांड अलग-अलग संभावनाओं के अनुसार विभाजित हो जाता है। च्वांटम अम्रत्व की धारणा यह कहती है कि अगर किसी व्यक्ति की मृत्यू एक ऐसी स्थिति में होनी है, जहाँ कई संभावनाई हैं तो उसके हर एक संभव ब्रहमांड में उसका अस्थित्व जारी रहेगा। इसका मतलब यह है कि भले ही किसी एक ब्रह्मांड में व्यक्ति की मृत्यू हो जाती है, लेकिन एक अन्य समानांतर ब्रह्मांड में वह जीवित रहेगा, इसलिए किसी व्यक्ति के दृष्टिकोंड से उसकी कभी मृत्यू नहीं होगी, क्योंकि वह हमेशा किसी न किसी ब्रह यह विचार विशेश रूप से क्वांटम यांत्रिकी के संदर्व में आता है और इसमें वास्तविक अमरता की बात नहीं की जाती, बलकि यह संभावनाओं के आधार पर व्यक्ति के अस्तित्व को देखने का एक तरीका है। बात होनी चाहिए, तो फिर हम अभी तक किसी और सभ्यता के साथ संपर्क में क्यों नहीं आए हैं। यानि अगर आकाश गंगा इतनी बड़ी है और जीवन के विकसित होने के अवसर इतने अधिक हैं, तो हम अकेले क्यों हैं। इसका उत्तर देने के लिए ग्रेट फिल्टर स सिध्धान्द दिया गया है। यह सिध्धान्द कहता है कि जीवन के विकसित होने में कई बाधाएं होती हैं। और ये बाधाएं इतनी बड़ी हो सकती हैं कि अधिकांश सभ्यताएं कभी उस तर तक नहीं पहुँच पाती, जहां वे दूसरे ग्रहों या सभ्यताओं के सा पर्क कर सकें। इस फिल्टर का मतलब ये है कि या तो हमसे पहले जीवन के विकास के शुरुवाती चरणों में ही अधिकांश सभ्यताएं नश्ठ हो जाती हैं। जैसे कि बायोलोजिकल विकास या ग्रहों की अनुकूल स्थिति या हमारे बाद को यसी घटना होगी जैसे पर्मान युद्ध, जलवायु परिवर्तन या तकनीकी विनाश जिससे अधिक विकसित सभ्यता नश्ठ हो जाती हैं। यदि ग्रेट फिल्टर हमारे पहले हैं तो इसका मतलब है कि हमने सबसे बड़ी बाधा पार कर ली है और हम ब्रमान में एक दुरलब और अनोखी सभ् बन सकती हैं। ये विरोधा भास और सिधान्त हमें सोचने पर मजबूर करते हैं कि ब्रह्मान कितना बड़ा और रहस्यमय है और हमारी सभ्यता को अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए। थियरी नंबर पांच होलोग्राफिक ब्रह्मान थियरी। सोचिए, अगर हमारी पूरी दुनिया असल में एक होलोग्राम हो, ये थियरी कहती है कि जो कुछ भी हम तीन डी में देखते हैं, वो असल में दो डी सतह पर ही लिखा हुआ है। बिलकुल एक होलोग्राम की तरह। वैज्ञानिकों ने इस थियरी के पक्ष में इशाल होलोग्राम की तरह हो सकता है। इसका मतलब ये है कि जो कुछ हम 3D दुनिया के रूप में अनुभव करते हैं, वह वास्तों में दोडी सतह परंकित हो सकता है। और हम इसे एक तीन डी सनरचना के रूप में देखते हैं। इस थियरी की शुरुवात 1990 के दशक में भ ब्रह्मान की गणनाएं और भौतिक नियम तब भी सही बैठते हैं जब हम इसे दोडी में सोचते हैं। इसका एक उदाहरन ब्लैक होल के सिध्धान से लिया गया है। वैज्यानिकों ने देखा कि ब्लैक होल की सतह पर मौजूद जानकारी उसके भीतर की पूरी सामगरी के बारे में पता सकती हैं। जैसे कि वह ब्लैक होल एक होलोग्राम हो। अगर यह थियोरी सही होती है तो इसका मतलब यह हो सकता है कि हमारा संपूर्ण ब्रह्मांड एक तरह से प्रोजेक्टिड हैं। और हम जो कुछ भी अनुभव कर रही हैं वह वास्तव में उस सतह पर जूत जानकारी का एक प्रतिविंब हो सकता है। इस विचार ने विज्ञान और दार्शनिक चर्चा को एक नया आयाम दिया है। क्योंकि यह हमारी वास्तविक्ता और चेतना की प्रकृति पर सवाल खड़े करता है। नंबर चार पर है एंथ्रॉपिक प्रिंसिपल यह थियोरी कहती है कि ब्रह्मान वैसा ही है जैसा होना चाहिए कम से कम हमारे अस्तित्व के लिए। इसका मतलब है कि हमारे ब्रह्मान के नियम और स्थितियां जीवन के लिए एकदम सही हैं क्योंकि अगर वो सही नहीं होते तो हम यहां होते ही नहीं एंथ्रोपिक सिध्धान्त एक दार्षनिक और वैज्ञानिक सिध्धान्त है जो कहता है कि ब्रह्मांड के कुछ पहलू और नियम ऐसे हैं जो इस तरह से बने हैं कि उनमें जीवन, खासकर मानव जीवन, पनप सके इसका मतलब यह है कि अगर ब्रह्मांड के नियम या प्रारंभिक स्थितियां थोड़ी भी अलग होती तो शायद जीवन संभव ही नहीं होता इस सिध्धान्त के दो प्रमुख रूप है पहला सिध्धान्त है वीक एंथ्रोपिक प्रिंसिपल यह कहता है कि हम ब्रह्मांड को इसलिए इस रूप में देख पा रहे हैं क्योंकि केवल ऐसा ब्रह्मांड ही जीवन को संभव कर सकता है यानि जो भी ब्रह्मांड हो वह इस प्रकार होना ही चाहिए ताकि हम उसमें मौजूद हो सकें और उसे देख सकें दूसरा है strong anthropic principle यह सिध्धान्थ और आगे बढ़ता है और कहता है कि ब्रह्मान को इस तरह से होना ही चाहिए ताकि इसमें जीवन विकसित हो सके इसका तातपर्य यह है कि ब्रह्मान्थ की सनरचना और नियम ही इस प्रकार बनाए गए हैं कि उनमें जीवन पनब सके anthropic सिध्धान्थ एक ऐसा विचार है जो विज्ञान और दर्शन दोनों में महत्वपूर्ण चर्चाओं का हिस्सा रहा है क्योंकि यह सवाल उठाता है कि क्या जीवन का अस्तित्व ब्रह्मान्थ की सनरचना के साथ गहराई से जुड़ा हुआ है इस सिध्धान्थ से एक बात तो क्लियर है क्या ब्रह्मान्थ जीवन के लिए पूरी तरह से अनुकूलित है या हम बस बहुत ही किस्मत वाले हैं नमबर तीन है Many worlds interpretation को हिंदी में अनेक विश्व व्याख्या कहा जाता है ये Quantum यांत्रिकी से संबंधित एक सिध्धान्थ है जिसे 1957 में अमेरिकी भौतिक विज्ञानी Hugh Everett तीसरे ने प्रस्तुत किया था इस सिध्धान्थ के अनुसार हर बार जब भी कोई Quantum घटना होती है तो ब्रह्मान्थ विभाजित हो जाता है और हर संभव परिणाम के लिए एक नया ब्रह्मान्थ उत्पन्य होता है अर्थात जब भी कोई निर्ना या घटना होती है तो एक से अधिक वास्तविक्ताएं पैदा होती है उदाहरन के लिए अगर आपने एक सिक्का उच्छाला और वह सिर्या पूंच दिखाए तो यह सिध्धान्त कहता है कि एक ब्रह्मांड में सिक्का सिर्द दिखा रहा होगा जबकि एक अन्य समानांतर ब्रह्मांड में वह पूंच दिखा रहा होगा ये सभी संभावनाएं अलग-अलग ब्रह्मांडों में घटित होती हैं और वे एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं इस व्याख्या के अनुसार हमारे हर निर्णय और हर घटना के परिणाम स्वरूप असंख्य ब्रह्मांडों का जन्म होता है और इन सभी ब्रह्मांडों में घटनाएं समानांतर रूप से घटित होती रहती हैं नमबर दो है, बोल्ट्समैन ब्रेंस ये विचित्र थियोरी कहती है कि ब्रह्मांड में होने वाली हलचल से अचानक एक पूर्ण रूप से चेतनशील मस्तिष्क बन सकता है, जो यादों के साथ आता है बोल्ट्समैन ब्रेंस का सिध्धानत एक दिल्चस्प और चुनोती पूर्ण विचार है जो भौतिकी और दर्शन शास्त्र के दाएरे में आता है इसे समझने के लिए पहले हमें लुडविक बोल्ट्समैन के काम और थर्मोडाइनामिक्स के सिध्धानतों पर ध्यान देना होगा बोल्ट्समैन ने थर्मोडाइनामिक्स और एंट्रॉपी के विचार को आगे बढ़ाया entropy का अर्थ होता है किसी प्रणाली में अराजकता या अव्यवस्था की मात्रा समय के साथ किसी भी बंद प्रणाली में entropy बढ़ती जाती है जिससे प्रणाली ज्यादा अव्यवस्थित हो जाती है यह सिध्धान्त ब्रह्मांड के लिए भी लागू होता है बोल्ड्स मैन ब्रेंज का सिध्धान्त कहता है कि अगर ब्रह्मांड इतना विशाल और पुराना है तो इसमें अंगिनत रैंडम कौन्टम फ्लक्चुएशन्स होते रहते हैं ऐसे में थियोरी ये बताती है कि किसी खास समय पर रैंडम कौन्टम फ्लक्चुएशन्स में से अचानक से एक मस्तिश्क जैसे हमारा उत्पन्य हो सकता है जिसमें अस्थाई रूप से चेतना हो सकती है इसे बोल्ड्स मैन ब्रें कहा जाता है इस स्थिती में हम सब सिर्फ अंतरिक्ष में तैरते हुए मस्तिश्क हो सकते है और हमारी पूरी हकीकत एक भ्रम हो सकती है हैरान करने वाला है ना आखिर में नंबर एक पर है डार्क फॉरेस्ट हाइपोथिस ये थियोरी कहती है कि ब्रहमार्ण में उन्नत सभ्यताएं मौजूद हैं लेकिन वो खुद को छिपा रही है ब्रहमार्ण एक अंधेरे जंगल की तरह है जहां हर कोई शिकारी है और अगर आप खुद को प्रकट करते हैं तो तुरंद किसी अन्य सभ्यता द्वारा नश्ट हो सकते हैं क्या हम इस ब्रहमार्ण में अकेले हैं या छिपी हुई उन्नत सभ्यताएं हमें देख रही हैं डार्क फॉरेस्ट हाइपोथिस एक सिध्धान्त है जो ये समझाने की कोशिश करता है कि हम अभी तक ब्रहमार्ण में किसी भी एलियन सभ्यता से संपर्क में क्यों नहीं आए हैं इसे लेखक लिव सिक्सिन की किताब दाथ्री बॉडी प्रॉबलम की शृंखला में लोग प्रियता मिली इस सिध्धान्त के अनुसार ब्रहमांड एक विशाल और खतरनाक अंधेरे जंगल की तरह है हर सभ्यता शिकारियों से भरे इस जंगल में छिपी रहती है और जैसे ही किसी सभ्यता को पता चलता है कि कोई दूसरी सभ्यता मौजूद है वह उसे खत्रे के रूप में देखती है चुँकि हर सभ्यता अपनी अस्तित्व की सुरक्षा चाहती है इसलिए वह दूसरी सभ्यता को नश्ट कर सकती है ताकि खुद पर कोई खतरा न बने इस कारण से सभी सभ्यताएं खुद को छिपाने की कोशिश करती है और एक दूसरे से संपर्क नहीं करती संग्षेप में इस सिध्धान्द का मतलब है कि हो सकता है कि ब्रह्मान में जीवन हो लेकिन सभी सब भिताएं अपनी सुरक्षा के लिए खामोश और छिपी रहती है जिससे हम उनके बारे में कुछ भी नहीं जान पाते तो ये थी दस ऐसी अजीब थियोरी जो आपके होश उड़ा देंगी इन में से कौन सी थियोरी आपको सबसे ज्यादा हैरान कर गई हमें नीचे कमेंट्स में बताइए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूले अगली बार तक अपने आस पास की दुनिया पर सवाल उठाते रहिए